अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर का जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है अरेंजिंग, जो कि है एक इफ़ेक्टिव डिज़ाइन कॉन्सेप्ट। और इसमें हम लाइब्रेरी और उससे रिलेटेड एरियाज़ को देखेंगे कि उन्हें कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, जहां बच्चे आएँ, किताबें पढ़ें और उनकी लिटरेसी स्किल्स डेवलप हो सकें। सो लाइब्रेरी को लिटरेसी से जब हम रिलेट करते हैं तो it should be the most important play area, play station of the early year classroom. इसको हर हाल में रेकमेंड किया जाता है कि ये इमीडिएटली विजिबल हो और अपीलिंग हो और फिज़िकली एक्सेसिबल हो दोनों के लिए, टीचर्स और स्टूडेंट के लिए। स्टूडेंट्स के आगे इतनी बड़ी शेल्फ्स नहीं होनी चाहिए कि वो लाइब्रेरी को देख ही ना सकें। तो उसको इस तरीके से अरेंज करना चाहिए कि स्टूडेंट को पता हो कि ये हमारी लाइब्रेरी है और वो हमें विजिबल है और वहाँ किताबें और जो उससे रिलेटेड आपके टूल्स हैं वो मौजूद हैं, और वो इतने अपीलिंग होने चाहिए कि बच्चे वहाँ जाना पसंद करें, उनका दिल चाहे कि हम जाएं, ये चीज़ें देखें और इनको एक्सप्लोर करें। क्लासरूम लाइब्रेरी ऐसी जगह पे होनी चाहिए, क्लासरूम ही के अंदर, जो ज़रा प्लेस थोड़ा सा आइसोलेटेड हो, जहाँ थोड़ी आवाज़ें कम आ रही हों, थोड़ा सा हटके हो, ताकि बच्चे सुकून के साथ बैठ के किताबों को एक्सप्लोर कर सकें, इंडिविजुअली, ग्रुप में या टीचर के साथ। जहाँ पे एडिक्वेट लाइटिंग हो, जहाँ की सेपरेट स्पेस हो। आप सेपरेट स्पेस कैसे कर सकते हैं उसे फर्नीचर के थ्रू, फ्लेक्सिबल फर्नीचर हो सकता है, बुक शेल्फ्स हो सकती हैं, मोबाइल बुलेटिन बोर्ड हो सकते हैं। दूसरा मल्टीपर्पज़ फर्नीचर हो सकता है जो बहुत ऊंचा ना हो, जिसके अक्रॉस देखना बच्चों के लिए और टीचर के लिए आसान हो। तो हम उस एरिया को इस तरीके से थोड़ा सा सेपरेट कर सकते हैं बाकी प्ले स्टेशन से। टीचर के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो जिस भी मर्ज़ी क्लास के कॉर्नर पर खड़ा हो, उसे तमाम एक्चुअली प्ले स्टेशंस क्लियरली नज़र आने चाहिए और वहाँ खेलते हुए बच्चों का क्लियरली पता होना चाहिए कि कौन बच्चा कहाँ खेल रहा है और किस प्ले स्टेशन पे क्या काम कर रहा है। तो हमारे पास यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन है कि क्लासरूम लाइब्रेरी इतनी बड़ी होनी चाहिए कि वहाँ पे चार से पाँच बच्चे ग्रुप में इकट्ठे बैठ सकें और किताबों को एक्सप्लोर कर सकें, एक दूसरे से बातचीत कर सकें। और एक एस्टिमेशन के मुताबिक आपका जो फ्लोर प्लान है तकरीबन उसका फिफ्टी परसेंट एरिया लाइब्रेरी को कवर करना चाहिए। सो, बच्चे लाइब्रेरी को कोई भी नाम दे सकते हैं, अपने से रिलेटेड उनके फेवरेट नाम दे सकते हैं। आप बच्चों को हम रीडिंग के लिए इनकरेज कर सकते हैं जब वहाँ पे हम उनकी फेवरेट बुक्स को इस तरीके से डिस्प्ले करते हैं कि वो बुक्स नज़र आएँ, अट्रैक्टिव नज़र आएँ, वहाँ पोस्टर्स हों, वहाँ पपिट हों, वहाँ फेल्ट बोर्ड हों जिसके ऊपर हम उस कहानी के कैरेक्टर्स जो हैं ड्रॉ करके, पेंट करके, कट करके लगा सकते हैं। और डिफरेंट किस्म के आइटम्स हैं जैसे स्टफ टॉयज़ अगर वहाँ मौजूद हों या पपेट्स हों तो बच्चे क्यों नहीं आएंगे ऐसी लाइब्रेरी में और वहाँ के क्यों नहीं खेलेंगे और क्यों नहीं किताबों को पढ़ेंगे। आप बुक का डिस्प्ले इस किस्म का होना चाहिए कि जो रैक्स हैं उसके ऊपर आपकी पूरी किताब नज़र आनी चाहिए, उसका कवर या उसकी स्पाइन जिस पे उसका नाम लिखा हो। और आपको पता है कि कवर इतना अट्रैक्टिव होता है बच्चों की किताबों का कि वो बच्चों को अट्रैक्ट करता है। फर्नीचर इस किस्म का होना चाहिए जिसमें बच्चे मुख्तलिफ पोस्चर में बैठ सकते हों, पोजीशन में बैठ सकते हों, उनको घर का माहौल लगे, चाहे वो एक रॉकिंग चेयर हो या बीन बैग चेयर हो, पिलो हो, थ्रो रग्स हों, लैंप्स हों, एक अच्छा सा एनवायरनमेंट हो जिसमें बच्चे बैठना चाहें और मुख्तलिफ पोजीशन में बैठ के या लेट के बुक्स पढ़ना चाहें। इसके अलावा जो अगली इंपॉर्टेंट चीज़ आती है हमारे पास वो आती है कि हम लिटरेसी रिलेटेड आर्टिफैक्ट को प्ले एरिया में किस तरीके से अरेंज करते हैं। हमारे सामने एक एग्जांपल है, मोरो रेन ने बताई है कुछ सजेशन कि डेफिनेटली जितने अच्छे तरीके से आप आर्टिफैक्ट को अरेंज करेंगे उतने ही ज़्यादा बच्चों की उसके अंदर पार्टिसिपेशन बढ़ जाएगी और जब उन चीज़ों को यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली उनका लिटरेसी बिहेवियर भी, चाहे वो आपको प्रिटेंड ही लग रहा है, वो नज़र आएगा। लिटरेसी प्रॉम्प्ट जो है उनको इस तरीके से स्टोर किया जाता है, जिस मर्ज़ी प्ले स्टेशन के हों, मैथ के हों, साइंस के हों, इंग्लिश के हों, उर्दू लैंग्वेज के हों या सोशल स्टडी के हों, कि बच्चों को पता हो कि क्या चीज़ कहाँ रखी है। इसका मतलब है कि वो जो बॉक्सेस हैं, शेल्फ हैं, आ, वो जो बास्केट हैं, they should be labelled pictures के साथ भी और नाम के साथ भी। अगर बच्चे टीचर से आके बार बार पूछते हैं कि वो चीज़ कहाँ पड़ी है, तो कुछ अरसे बाद बच्चे वो उन चीज़ों को इस्तेमाल करना छोड़ देंगे। अगर बच्चों को नहीं पता होगा कि कौन सी चीज़ें कहाँ हैं और एडिक्वेटली कहाँ रखी हुई हैं और कहाँ वो लेबल्ड हैं। ज़ाहिर है बार बार वो टीचर से आके आ, बच्चे नहीं पूछते और उनकी फ्रिक्वेंसी कम हो जाएगी उन चीज़ों को इस्तेमाल करने के लिए। तो arrangement is very important, labelling is very very important. Teachers को क्या चाहिए कि जो मैसेज बोर्ड टाइप चीज़ें हैं उसमें वो बच्चों को बता सकती हैं कि हम इनको इस्तेमाल किस पर्पज़ के लिए करते हैं। जब आपके पास इतने लिटरेसी टूल हैं तो हमें बच्चों को दिखाना भी पड़ता है, बताना भी पड़ता है कि what's the use. For example इनका पोटेंशियल यूज़ क्या है। अब मैसेज बोर्ड पे टीचर डिस्प्ले कर सकती है, ग्रॉसरी लिस्ट को डिस्प्ले कर सकती है, फ़ोन मैसेजेस को कर सकती है, जिस बच्चे की बर्थडे है उसका नाम डिस्प्ले कर सकती है, या जो कमिंग इवेंट है उसके बारे में इंफॉर्मेशन डिस्प्ले कर सकती है, तो बच्चों को पता चलेगा what is the purpose of a message board. Earlier activity centre के अंदर हमें जब हम साइंस के लिए चीज़ों को अरेंज कर रहे होते हैं प्ले स्टेशन के अंदर, तो डेफिनेटली वहाँ हम एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड बच्चों के लिए टॉयज़ रखते हैं और वहाँ पे जो बोर्ड होता है वहाँ हम उन्हें बताते हैं कि आपने अपने एक्सपेरिमेंट को रिकॉर्ड कैसे करना है, उसके स्टेप्स लिखे जा सकते हैं, एक्सपेरिमेंट का आउटकम लिखा जा सकता है, वहाँ डायग्राम और प्रोसीजर लिखे जा सकते हैं। तो जितनी भी आप लिटरेसी टूल यूज़ कर रहे हैं, डेफिनेटली छोटे बच्चे हैं तो आप सिर्फ वर्ड्स ही यूज़ नहीं करेंगे बल्कि उसके साथ उसकी पिक्चर्स भी यूज़ करेंगे ताकि बच्चों को देखना और समझना दोनों आसान हो जाए।